का जन्म हुआ था। बच्चे का जन्म कहाँ हुआ था? कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी वन में हुआ था। ठीक है, एक चीज बताओ, बच्चे का नाम क्या रखा गया था? सिद्धार्थ। चलिए देखिए, बीच में इधर उधर नहीं होना चाहिए, इधर देखो बोर्ड में ध्यान दीजिए ज्यादातर। देखिए पिछला क्लास जो हम, हमारी जो कहानी शुरू हुई थी, देखिए कहाँ से, ये जो क्षेत्र देख रहे हो, आज फिर से इसको थोड़ा सा रिपीट करते हुए आगे बढ़ते हैं। बीच में इधर उधर नहीं करोगे आप लोग, बोर्ड में देखिए, ये जो क्षेत्र देख रहे हो ये आपका कौन सा जगह है? नेपाल। और नेपाल का जो ये क्षेत्र पड़ता है, जहां पर आप लोग को बता रहे थे, इधर आप लोगों को पता होगा कि हिमालय पर्वत है। हिमालय पर्वत के तराई में एगो जगह है, इस जगह का नाम था क्या? कपिलवस्तु। कपिल वस्तु। और यहाँ पर एक शाक्यगण के एक मुखिया, या अगर हम बोलेंगे यहाँ के राजा, इसका नाम था क्या? शुद्धोधन। क्या नाम बता रहे हैं? आवाज कहाँ से आ रहा है जी? बताएं, बातचीत बिल्कुल भी नहीं, शांत बना के रखिए। एक तो इधर उधर आप लोग फेस करते हो तो डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है, माइंड। दूसरा आप लोग आवाज निकालते हो तो और ज्यादा हो जाता है, तो बिल्कुल भी आवाज नहीं निकलना चाहिए। देखिए जगह जो देख रहे हो ये आपका कपिल वस्तु, कौन सा जगह है? कपिल वस्तु, ठीक है। दूसरा यहाँ पर जो शासक जो आपका थे कपिल वस्तु के जो राजा अगर कहेंगे तो ये इसका नाम क्या था? शुद्धोधन, ठीक है। और इसका वैवाहिक संबंध बना था यूपी में, अगर क्षेत्र पड़ता है कौशल गणराज्य, क्या कौन सा क्षेत्र पड़ता है? कौशल। और यहाँ की एक राजकुमारी थी जिसका नाम क्या बताए थे? महामाया। महामाया, इसके साथ इसका वैवाहिक संबंध बना था, किसका? शुद्धोधन का। यहाँ पर लिखते हैं महामाया के साथ, ठीक है। ये दोनों के साथ इन लोगों का क्या था? वैवाहिक संबंध था। अब देखिए इन लोगों का दोनों पति पत्नी, अब इन लोगों का जो है ना बहुत लंबे समय तक संतान का जन्म नहीं हुआ। इसके माम इसके बाद इन लोगों ने जब संतान का जन्म नहीं हुआ तब इन लोगों ने बहुत जगह देश के चारों ओर जो है डिफरेंट डिफरेंट क्षेत्र में जाकर मंदिर मस्जिद में घूमकर वहां पर पूजा पाठ या दक्षिणा ये सब करते थे। बहुत दिन के बाद कोई ना कोई भगवान का लग जाने के कारण जो है इन लोगों की संतान की प्राप्ति होने वाली है, ठीक। तो महामाया जाके आपका क्या हुई? आपका गर्भ, गर्भवती हो गई। अब गर्भवती होने के फलस्वरूप जो है शुद्धोधन ने डिसाइड किया कि इस कोई भी जो पहला जो बच्चा होता है ये मायके में ही होना चाहिए, यानी उसका मामा घर में, ठीक। तो शुद्धोधन ने डिसाइड किया कि इसको मायके भेजने का, मायके कहाँ पड़ता है? तो कौशल गणराज्य जो देख रहे हो, ठीक है। तो यहाँ से ये कपिल वस्तु, और कपिल वस्तु से जब ये कौशल गणराज्य जब जाते हैं तो इसके बीच में एक बहुत ही बड़ा घना जंगल आपको मिलता है, उसका नाम क्या है? लुम्बिनी वन, ठीक है।
तो बीच में क्या पड़ता है? वन। तो इसने व्यवस्था कर दिया शुद्धोधन ने क्या? जाने के लिए। तो उसका शुद्धोधन राजा है तो उसका सारथी होगा, सारथी को भेज दिया कि रथ अपना तैयार कर लीजिए और इसके बाद जो है इसको अपना मायके छोड़ के आ जाइए। तो उसने भी इसका जो सारथी था उसने रथ जो है वो तैयार कर दिया, ठीक है। रथ तैयार करने के बाद सारथी जो था इसका वो लेके चल गया था, ठीक। जाने के फलस्वरूप जो है बीच में आपको बताए थे कि जंगल पड़ता है, जंगल जहाँ ये लोग पहुंचे तो वहां पर आपका ठंडी ठंडी हवाएं बहना शुरू हो गई। जब ठंडी ठंडी हवाएं बहना शुरू हो गई तो जो महारानी जो थी उसको झपकी यानी नींद आ गई, ठीक है। और जिसके फलस्वरूप जब नींद जहां आपका आंख बंद हो गया तब यहाँ पर आकाशवाणी हुआ, सपना देख रही है, आकाशवाणी हुआ। और आकाशवाणी में क्या हुआ कि उसका जो संतान जो जन्म लेने वाला है वो कोई आम मानव नहीं है, वो क्या है? भगवान का रूप है और वो इस धरती को उद्धार करने के लिए जन्म ले रहा है। तो कोई भी यदि इस तरह का सपना देखेगा ना तो सोख जाएगा, नहीं समझा? तो तुरंत अचानक से आंख खुला देखता है, अरे अच्छा सपना देखे थे। तब जाके फिर से फिर से कुछ दूर आगे और रथ बढ़ा तो फिर से आपका क्या हुआ, फिर से उसको आंख बंद यानी नींद आ गया फिर से। अब देखिए फिर से दोबारा जो है सपना देख रही है, फिर से बच्चे का जन्म हो गया है और जन्म के बाद क्या हुआ कि उस बच्चे को जो है हाथी जो है झरना के सामने ले गया और वहां पर अपना सूंड से फुहारा मार रहा है, ठीक है, उसको नहला रहा है। दूसरा एक सांड उसको फूल का माला भी उसको चढ़ा रहा है। तो इस तरह से फिर से सपना देख रही है और कुछ दूर रथ गया ही है और वहां पर क्या हुआ, ठोकर लग गया और इसके फलस्वरूप जो है रथ जो है गिर गया, घोड़ा आपका गिर गया और उसके बाद आपका रथ टेढ़ा होके पलट गया, जिसके कारण से यहाँ पर महामाया जो देख रहे हो ये क्या हो गई, वहां पर गिर गई। तो गिरने के फलस्वरूप वहीं पर इसका प्रसव पीड़ा हो गया, ठीक है, यानी बच्चे का जन्म वहीं पर इसका हो जाता है। अब देखिए जब बच्चे का जब जन्म हो गया तो ये तो आपका कपिल वस्तु जो क्षेत्र देख रहे हो, यहाँ से लुम्बिनी बहुत ज्यादा दूर नहीं था, इसके बीच में आपका लुम्बिनी पड़ता है और इसके बाद आपका कौशल का राज्य। तो उधर ना जाके ये रिटर्न वहीं से घर वापस, ठीक है, तो रिटर्न आ गया। तो यहाँ पर जब महामाया जी वहां पर जब गिर गई थी तो थोड़ा सा बेहोश हो गई। क्या हो गई? बेहोश। और बेहोश इतना हुई कि कहना नहीं, समझ में आ रहा है, उसको कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि आ, क्या हो रहा है घटना। क्यों? जब उस बच्चे को भी देख ली ना, जैसे वो सपना में देखी थी उसी तरह से, और ऐसे भी जब प्रसव पीड़ा होता है ना उस समय जो है बहुत ज्यादा आपका महिलाओं को जो है ना उस समय दिक्कत होती है, बहुत किसी को, बहुत किसी का तो डेथ भी हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से उस समय दिक्कतें आती है। तो इसका भी ये भी बेहोश हो गई और बेहोश होने के फलस्वरूप ये लगातार सात दिन तक बेहोश रही, उसके बाद सातवां दिन इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक। तब तो बहुत दिक्कत वाली बात हो गई।
कितना देश के चारों ओर इन लोगों ने कोई मंदिर, कोई मस्जिद ऐसा नहीं रहा जहाँ पर इन लोगों ने पूजा पाठ नहीं किया, जो दक्षिणा चाहिए सब चीज किया, लेकिन लास्ट में बच्चे का जन्म हुआ यानी संतान इसको मिला, मिला भी तो इसके बाद क्या हुआ, इसकी मम्मी चल बसी। बहुत दिक्कत वाली बात। अब इस बच्चे का लालन पालन कौन करेगा भाई, ठीक है। तो आप लोग को बताए थे कल कि महामाया की एक बहन थी महाप्रजापति। कौन थी? ठीक है, महाप्रजापति। तो बाद में बताए थे कि ये महाप्रजापति के पति जो देख रहे हो महाप्रजापति, ठीक है, इसी के साथ इसका क्या हो गया, यानी विवाह हो गया किसका, शुद्धोधन। तो शुद्धोधन का अगर हम देखेंगे तो दूसरी शादी किसके साथ हुआ था, महाप्रजापति गौतमी के साथ। गौतमी आपको मिलेगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ तक आप लोग को देख लिया था ना, इससे आगे भी देखे थे। अब जो बच्चे का लालन पालन कौन करेगा, महाप्रजापति गौतमी, इसकी ये कौन है, मौसी है बच्चे की। अब आप लोग को बताए थे कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा समारोह हुआ था, और समारोह में क्या हुआ था कि उसका नामकरण भी हुआ था। यहाँ पर बहुत सारे जो है आपका ऋषि मुनि, उसके अलावा आपका बहुत सारे पंडित लोग भी आ गए थे, ठीक है, उसके समारोह में। और इस बच्चे का नामकरण किया गया था। इस बच्चे का क्या नाम रखा गया था, सिद्धार्थ। यहाँ तक आप लोग देखे थे। चलिए, बच्चे का क्या नाम, सिद्धार्थ। बच्चे का नामकरण क्या हुआ था, सिद्धार्थ। बच्चे का याद रखिएगा जो जन्म जो हुआ था, ये आपका जन्म इसका हुआ था पांच सौ तिरसठ बीसी में। कब हुआ था, पांच सौ तिरसठ बीसी, यानी ईसा पूर्व इसको कहा जाता है। कब हुआ था, पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। सिद्धार्थ का जन्म कब हुआ था, पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। चलिए अब देखिए इस बच्चे का जन्म पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। इसका नामकरण हो गया था बच्चे का, इसका नाम क्या रखा गया था, सिद्धार्थ। अब देखिए यहाँ पर आप लोग को बताए थे कि ये सिद्धार्थ जो देख रहे हो, ठीक है, ये जब इसका नामकरण हो रहा था तब इसका पंडित जी ने इसके उसकी माँ ने जो सपना में जो देखी थी वो सारे चीज इसका पिताजी को बता दिया था कि ये जो बच्चा है ये कोई साधारण मानव तो है नहीं, ये भगवान का अवतार है, ठीक है। जब वो बच्चा यानी शुद्धोधन ने जब पंडित जी को अपना बच्चा दे दिया और उसका नामकरण करने बोला और उसका भविष्यवाणी कीजिए कि यह भविष्य में क्या करेगा, तब उसने ये सारी चीज बताया था। क्या क्या चीज बताया था, तो देखिए ये बच्चा कोई साधारण मानव नहीं है, ये भगवान का अवतार है, दूसरा इस दुनिया को जो है ये उद्धार करने के लिए जन्म लिया है। कोई भी पिताजी जो है अपने बेटे के बारे में इस तरह का अगर बात सुनेगा तो ज़रूर है उसका जो है खुशी से सीना उसका चौड़ा हो जाता है। समझ में आ रहा है? तो इस तरह का बात तो सुन लिया, तो चलिए भाई पिताजी जो है पूरा खुश है कि मेरा बेटा कोई आम आदमी तो है नहीं, भगवान का अवतार है, चलिए आप बोल लिए। दूसरा, ये ये जो बच्चा था ये किसी भी मान लेते हैं दुखी व्यक्ति का अगर देखेगा तो उसका दुख को ये अपने में ले लेगा, ठीक है, यानी किसी को यहाँ दुखी रहने नहीं देगा। तो इस तरह का किसी का भी पुत्र अगर होगा तो ये बहुत अच्छी बात। चलिए एक चीज आप लोग जानते हैं कि कोई भी चीज अच्छाई के पीछे बुराई होती है। तो शुद्धोधन ने भी बोला, चलिए महाराज जी ये तो आप जो भी बताएँ पंडित जी, ठीक है, इसकी तो अच्छाई आप लोगों ने बता दिया, लेकिन अच्छाई के पीछे कुछ तो बुराई भी होती है, तो इसके पीछे इसका बुराई क्या है? कुछ तो बुराई होगा, ऐसा बात थोड़ी है कि सभी चीज अच्छा ही होता है, नहीं। तो अब देखिए इसने कुछ बुराई भी बताया। अब बुराई में क्या बताए थे आप लोग को बताए थे कि पिछला ये जो बच्चा है इसको खाना नसीब नहीं होगा, कपड़ा नसीब नहीं होगा। तो कोई भी अगर राजा रहेगा और अपने बेटे के बारे यदि अगर उसका बोलोगे ना कि इसका खाना नसीब नहीं होगा तो विश्वास करेगा? राजा का घर में खुद ही दूसरा दूसरा क्षेत्र से आकर वहाँ उसका बहुत सारे सेना है, प्रजा है, सभी लोग उसके घर में आके खाना खाते हैं, भिखारी आता है वहाँ पर, ठीक है। दूसरा चीज कि वहाँ पर आपका कपड़ा ये सब नहीं है बोलोगे उसका बेटा के बारे में तो राजा विश्वास नहीं करेगा। चलिए यदि हम मान भी लिए तो इसका कोई उपचार तो होगा ना। तो उपचार क्या है? तो उपचार यहाँ पर बताया गया। क्या उपचार बताया गया आप लोग को बताए थे कि देखिए इसको कोई भी दुखी व्यक्ति के सामने इसको नहीं लाना है, पहली बात। किसके सामने नहीं लाना है? दुखी व्यक्ति, नहीं तो उसका दुख ले लेगा। कोई भी भिखारी ये सब जो होगा ऐसे व्यक्ति के सामने इसको नहीं लेके आना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया जाएगा भाई? तो इसके लिए अपना राजा का तो महल जानबे कर बहुत बड़ा होता है, अपने बाउंड्री को ऊँचा ऊँचा कर दीजिए, और कोई भी अगर भिखारी यदि वहाँ पर पहुँचते हैं तो उसको वहीं से वहीं रिटर्न, जो भी उसको दक्षिणा होता है उसको दे के वहीं से आप रिटर्न कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से व्यवस्था किया जाए। तो इस तरह से कितना दिन करेगा, देखिए जितना दिन होता है समझिए आप। तो इस तरह से व्यवस्था किया गया उस बच्चे के लिए, ठीक है। और बच्चा के अंदर में ही सारा चीज, स्विमिंग पूल ये सब जो है, जो भी उसको नहाने वहाने का रहता है, खेलने उलने का, तो सभी चीज अंदर में ही व्यवस्था। जैसे आप लोग को पिछले क्लास में बताए थे एगो फिल्म का नाम कौन सा, अनाड़ी मूवी। अनाड़ी मूवी में जो हीरोइन रहती है उसको घर से बाहर जाने नहीं दिया जाता है, तो सेम वही चीज यहाँ पर अप्लाई होगा, यानी उसको घर से बाहर बिल्कुल भी जाने नहीं दिया जाएगा। अनाड़ी मूवी कौन कौन देखे हो?
एगो तुम देखिए और उसके अलावा आप लोग नहीं देख ली क्या कल? पहले ही देखी है, तो आप लोग तो देखे है नहीं, इसीलिए आप लोग को पता नहीं चल रहा है। तो उस तरह का वहां पर कंडीशन कर दिया गया। तो देखिए जो भी इसका महल था, महल को क्या कर दिया गया, इसकी जो बाउंड्री थी उसको ऊंचा ऊंचा कर दिया गया और इसके अंदर में ही आप घूमोगे अब, ठीक है, बाहर आपको नहीं जाना है। अब देखिए होता क्या है यहाँ पर, <coughs> थोड़ा सा इसको ऊपर कर देते हैं ये सब पार्ट्स को। अरे तू भी चल गया, गड़बड़ हो गया। हाँ छोटा भी कर दिया ना, इसीलिए ऐसा हो रहा है। उधर कहाँ से हो गया भाई, चल ना ठीक है, वहां तक चल गया था, रुकिए, यहाँ से लिए थे उधर कैसे चल गया? अरे देखो, हम्म, अभी देखो, ठीक है, कोई बात नहीं। आइए अब घटना को समझिए। समझिए ये इसके ये बाउंड्री है और इसके अंदर राजा का जो भी है आपका महल है, इधर आपका मोहल्ला इसके आसपास में कहीं होगा, ठीक है। थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं। इधर आपका छोटा छोटा आपका मोहल्ला आपको देखने को मिलेगा। ग्रामीण गांव का क्षेत्र उस समय अपना बहुत बड़ा फेमस तो है नहीं, टाउन उस समय था, छठवीं शताब्दी की बात हो रही है, गांव जैसा था ना। तो देखिए, लेकिन राजा का महल तो थोड़ा सा होता ही है, ठीक है, और आसपास में बाउंड्री सब लगा रहता है। तो देखिए समझिए बात क्या है, सिद्धार्थ को इस माहौल के अंदर में इसको रखा गया। पहली चीज की वहां पर जो है आप लोगों को बताए थे कि सबसे पहले जो अनाड़ी मूवी में क्या होता था, जो स्कूल वो जाती नहीं थी, हीरोइन जो उसकी थी ना, वो स्कूल नहीं जाती थी, उसका टीचर पहले वहां पर आएगा, पढ़ाएगा और उसके बाद वो स्कूल में जाके पढ़ाएगा। अगर उसको खेलना भी रहेगा तो सभी आसपास के जो बच्चे हैं उसके घर में आएंगे खेलने के लिए, ठीक है, और उसके बाद वहां से अब देखिए यहाँ पर होता कैसे है, यहाँ भी उसी तरह का घटना, जो यहाँ पर जो भी स्कूल होता था उस समय जो पढ़, पढ़, जो टीचर होता था सिद्धार्थ को पढ़ाने के लिए यहाँ पर पहले आएँगे, सिद्धार्थ को पहले पढ़ाएगा, ठीक है, उसके बाद वो स्कूल में जाके पढ़ाता। दूसरा चीज, अगर इसको खेलना क्या रहता है तो गाँव के सभी बच्चे जो है वहाँ अंदर आएँगे खेलने के लिए, और ऐसा बच्चा नहीं आएगा जो बीमारी है या दुखी है, अच्छे बच्चे आएँगे, समझ आ रहा है, ताकि उसका दुख को खुद ले लेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उसी तरह का बच्चे को लाया जाता था यहाँ पर और यहाँ पर खेलता था। अब देखिए समय थोड़ा सा धीरे धीरे बच्चा जो है बड़ा होते गया, समय बीतते गया, ठीक है, और बड़ा बच्चा जब धीरे धीरे जब बड़ा होता है तो उसके जो दोस्त लोग जो होते हैं ना, उन लोग भी थोड़ा सा बड़े बड़े आपका आना शुरू हो जाते हैं, या वे लोग भी तो बड़े हो रहे हैं ना। तो अब जैसे जैसे आपका वो बच्चा बड़ा हो रहा है और उसके दोस्त लोग भी बड़े हो रहे हैं, तो उन लोग जो है बाहर में भी जो खेलता है ना, तो बाहर में बहुत सारे घटना भी होती है, वो सब उन लोगों को बत, उसको बताना शुरू किया, अरे हम लोग ना आज वहाँ घूमने गए थे, इधर उधर पिन मारना शुरू कर दिया। उसको भी जानते हो मन में इच्छा किया कि हम भी बाहर एक बार घूमे अपना बाउंड्री के बाहर, ठीक है, नहीं समझा, तो इस तरह का उसको पिन मारना शुरू कर दिया। अब बच्चा जो है इसका पिताजी को तंग कर दिया भाई। इसका पिताजी कौन? शुद्धोधन। हमको एक बार बाहर अपने दोस्तों के साथ घूमना है। अब इसका पिताजी तो जानता था कि इसको कभी भी दुखी व्यक्ति के पास हमको नहीं पहुंचाना है, ठीक है, या उन लोगों के साथ नहीं, वहाँ पर नहीं ले जाना है इसको, नहीं तो फिर उसका दुख को ले लेगा तो फिर दिक्कत में पड़ जाएँगे। तो ये जानता था इसका पिताजी। तो इसका पिताजी बोल, इसका सारथी को क्या बोलता था, चल इसको घुमा के ला रही। तो इसका सारथी घोड़ा में बैठाया, चारों ओर बाउंड्री के घुमाया, हाँ इतना ही दूर बेटा दुनिया है, इसके बाहर दुनिया नहीं है, <laughs> समझ में आ रहा है। तो दुनिया इतना ही बड़ा है, चारों ओर बाउंड्री के अंदर अंदर घुमा के फिर से छोड़ देता था। फिर उन लोग खेलने आता था, फिर पिन मार देता था कि बाहर हम लोग नदी में नहाते हैं, इधर उधर कूदते हैं, खेलते हैं, हजार गोची उन लोगों ने बताना शुरू कर दिया। यहाँ घूमते हैं, वहाँ घूमते हैं, इस तरह से। जैसे अभी आप लोगों को बताएँगे ना तो यहाँ जाना बहुत अच्छा लगता है, तो आप लोग सभी को लगेगा यार सर एक बार ले चलिए ना, जितना पैसा खर्च होगा हम लोग देंगे, बोलते हैं कि नहीं। तो इस तरह का होता है, सभी को इच्छा करता है बाहर घूमने का। तो इसी तरह का यहाँ पर इसको हर दिन पिन मारना शुरू कर दिया। अब इसने सोचा कि मेरा बाप रहेगा तब तक तो हम घूम नहीं सकते, मुश्किल है। एक दिन क्या हुआ, इसका पिताजी जो था ना, ये मीटिंग में चला गया था दूसरे राजा के पास मिलने के लिए। तब क्या हुआ, इसका सारथी तो था घर में, इसका सारथी को तंग कर दिया।
कि आज इस आज हमको आप घुमाए घुमावे कीजिए बाहर, ठीक है, यानी घर से हमको बाहर जाना है। और एकदम आंसू उंसू गिरा दिया रो के। उसका सारथी को दया आ गया, उतना भी बड़ा नहीं था बच्चा अभी, ठीक है, तो उसको दया आ गया। देखिए आपको ले जाएंगे लेकिन किसी को पता नहीं चलना चाहिए, आप अपना जो भी है थोड़ा बहुत चेहरा उहरा ढक के आपको निकलना है, ठीक है। कोई भी आदमी देख लेगा तो सारथी को सजा क्या मिलेगा, वो शुद्धोधन समझे नहीं समझा क्या सजा देगा। तो देखिए, तो इसीलिए उसको बोला बच्चा को कि चलिए, पूरा रो दिया था ना एकदम, आंसू उंसू गिरा दिया तो दया आ जाता है बच्चों में, चल भाई इसका पिताजी भी नहीं है तो ले जाया जाए, लेकिन थोड़ा सा किसी को पता नहीं चलना चाहिए, ठीक है। अब इस बच्चे को लेके गांव में निकला, पीछे घोड़ा में बैठा गया, ठीक। अब लेके तो गया, अब गांव के कुछ ही दूर इन लोग गया है घूमने, किसी को पता नहीं चलता है कि इसका बेटा अभी बाहर निकला है, ठीक। ये गांव, इधर गांव मोहल्ला में जैसे ये जाएगा तो देखिए अब कुछ दूर गया है तो गांव में सबसे पहले जानते हो इसने एक व्यक्ति को देखा, बूढ़ा व्यक्ति, नहीं समझा। तो इस तरह से वो दुखी व्यक्ति तीन पैर में आपका चल रहा है, देख रहे हो, तो वो भी आपका व्यक्ति, पहला व्यक्ति क्या देखा, दुखी, ठीक है, यानी वो तीन पैर एक, ठीक है, इस तरह से बुढ़ा व्यक्ति को सबसे पहला देखा। एकदम सीरियल वाइज जैसे बता रहे हैं ना ऐसे याद रखना, ठीक है। चलिए उसके बाद कुछ दूर गया है, उसके बाद देखो एक क्या देखता है, एक बीमार आदमी। कुछ दूर में जब गया ना तो एक बीमार आदमी देखा। बीमार आदमी के चारों ओर बैठ के, वो चारपाई में वो सोया हुआ है, चारों ओर बैठ के एक जो है वही आपका झोला छाप डॉक्टर उसको ट्रीटमेंट कर रहा है। इस तरह से वो भी दुखी व्यक्ति, तीन चार आदमी साथ में बैठल भी रहता है बीमार आदमी को जब ट्रीटमेंट होती है तो वो भी दुखी व्यक्ति। पहला क्या देखा था, बूढ़ा, फिर बीमार, फिर कुछ दूर गया और वहां पर एक देख रहा है कि एक लाश सबको निकाल के ले जा रहा है, चार गो आदमी ढोके राम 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 करते हुए, ठीक है, समझ में आ रहा। तो इस तरह से तीसरा व्यक्ति जो देखा वो भी आपका दुखी, वो कैसा व्यक्ति था, तो ये आपका सब था, ठीक है। तीसरा में क्या देखा था, सब, तो उसको ले जा रहा है अपना कहाँ, शमशान, ठीक है। तो इस तरह से तो देखिए पहला पहला क्या व्यक्ति देखा, बूढ़ा, तीन पैर में चल रहा है। दूसरा जो व्यक्ति देखा क्या देखा था, बीमार व्यक्ति, चार तीन चार आदमी उसको बैठ के ट्रीटमेंट कर रहा है, बीमार आदमी, वो भी दुखी व्यक्ति। फिर कुछ दूर गया है तो वहां देखा कि सबको देखा, ठीक है, उसको चार आदमी जो है ढोके ले जा रहा है राम राम करते हुए। तो इस तरह से तीन व्यक्ति देखा। उसके बाद कुछ दूर गया है तो वहां और एक व्यक्ति देखा, और वो था आपका सन्यासी।
क्या? संन्यासी। और जब संन्यासी को देखा ना, तो संन्यासी को आप लोग कभी भी देखोगे ना तो उसका कोई भी दिमाग में उसका चिंता नहीं होता है, एकदम खुशी से अपना एगो लेके अपना चला है, ठीक है, एकदम माइंड फ्री, समझ आ रहा है? तो इस तरह से तो उसने जानते हो वहीं पर डिसाइड किया कि कभी भी हम कुछ बनेंगे ना तो संन्यासी बनेंगे, समझ में आ, क्योंकि दुनिया में वही एक आदमी खुश है, संन्यासी। और आप लोग अभी भी देखते होंगे जो संन्यासी रहता है ना वो सबसे ज्यादा खुश रहता है। और मैक्सिमम अभी आपका बुद्ध धर्म में जो है ना वो मैक्सिमम आपका संन्यासी मिलेगा। जो भिक्षु होता है ना तो घर परिवार सारा चीज छोड़ के वो लोग रहता है, उसको कोई दुनिया से मतलब नहीं है, सिर्फ वो लोग योगा इस तरह से आपका, इस तरह से ओम करके एक जो योगा होता है ना उस तरह से उन लोग करता है। तो उसी समय उसने डिसाइड कर लिया कि कभी भी हम कुछ बनेंगे तो क्या बनेंगे, संन्यासी ही बनेंगे। अब इतना आदमी को देखने के बाद उसका सारथी जो ले गया था उसको बोला कि हम पूरा दुनिया देख लिए, अब हमको यहाँ से रिटर्न अपना घर छोड़ दीजिए, ठीक है। अब वहीं से वो जो बच्चा जो था वो रिटर्न आ गया घर में। अब घर में आने के बाद उसको लगा कि हम महल के अंदर बहुत खुश हैं, हमको कोई चीज की कमी नहीं है, ठीक है, लेकिन पूरा दुनिया जो है ना ये दुखों से भरा हुआ है। ये चीज उसको एहसास हो गया उस समय। और उस समय से इस दुख से हम बाकी सब लोगों को कैसे हम उद्धार करेंगे, इस सोच में वो बैठ गया। ना खाना खाता था ना कुछ भी नहीं, समझ में आ रहा है। इस तरह से इस दुख से लोगों को कैसे हमको उद्धार करना है, ये सोच में वो घर में जो उसका बेड था वहां पर ये पड़ल रहता था। रात होता है, खाना वाना कुछ नहीं खाता है। इसका जो मौसी थी या उसका पिताजी, खाना खाओ बेटा, खाना नहीं खाएंगे। क्या हो गया भाई, सोच में पड़ गया इन लोग भी पूरा फैमिली वाला। जब कोई भी बच्चा अचानक से यदि खाना पीना बंद कर दे और किसी से बात विचार भी बंद कर दे, खेलना भी नहीं, इसके दोस्त भी आते थे किसी से खेलता भी नहीं था, तो बहुत दिक्कत वाली बात है ना। आप ही लोग को अगर बात करेंगे, मान लेते हैं कोई ऐसा, जैसे कल से ये सुमित जो है घर में बैठल रहेगा, रूम में घुसल रहेगा, किसी से बातचीत नहीं करेगा, ना खाना खाएगा, ना कहीं कुछ करेगा, तो घर वाला क्या समझेगा, क्या हो गया रे, देख तो उसको क्या हो गया। इसका फ्रेंड सबको बुलाएगा, फ्रेंड सबके साथ भी बात नहीं करेगा, चुपचाप बैठे नहीं खेलेंगे जाओ, समझा। तो कैसा लगेगा बताओ, क्या क्या कुछ हो गया भाई, इसको कोई इलाज किया जाए। जानते हो उस समय इसके साथ भी इसी तरह की घटना हो गई, ठीक है। ये बच्चा कुछ नहीं कर रहा है, तो आसपास के जो भी आपका ज्ञानी मानव होते थे उन लोगों को बुलाया जाता था, और आसपास के डॉक्टर को भी बुलाया जाता था, कहीं कुछ बीमारी तो नहीं है तो इलाज किया जाए। कोई जितना भी डॉक्टर आया कोई इसका बीमारी का पता नहीं कर पाया क्या इसका बीमारी है।
ठीक है, अब बताइए उसको वो सोचे पड़ गया है कि दुनिया को उद्धार करना है, पूरा दुनिया जो है ये दुखों से भरा हुआ है, इसको हम कैसे उद्धार करें, ये सोचे पड़ा। वो कोई बीमारी है नहीं, तो इसकी बीमारी का पता ही नहीं चल पाया और किसी को कुछ बता भी नहीं रहा है कि हमको ये बीमारी है या इस तरह का हम सोच रहे हैं, वो कैसे बताएगा? ठीक है, और इसको घर से बाहर तो जाने देता नहीं है, इसका पिताजी को जब पता चलेगा थोड़े बाहर जाने देगा, वो तो चुपके से चल गया था ना। तो इस तरह से इसके साथ कंडीशन बन गया। तो अब देखिए तीन चार दिन पांच दिन लंबे समय जब हो जाता है तो आदमी क्या सोचता है, इसको क्या बीमारी हो गया? हाँ? ऐसे लोग जो किसी से बात विचार नहीं करते हैं, चुपचाप घर में जाके पड़ल रहते हैं, ना खाना खा रहा है, तो ये किस तरह का बीमारी होता है? हाँ? एगो बीमारी का नाम लिख रहे हैं, आप लोग बताइएगा किसी किसी को हुआ होगा तो। जानता है रे? हाँ? ये एक बीमारी होता है, मलेरिया का दूसरा भाई है, ठीक है। हाँ? नहीं समझा। तो ये भी एक बीमारी, तो आदमी क्या समझेगा ये बीमारी कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बीमारी हो गया है, <laughs> डॉक्टर भी पता नहीं कर पाएगा। तो उसका जो राजा का तो बहुत सारा सलाहकार था, कहीं महाराज ऐसा तो नहीं कि ये कहीं लबेरिया की बीमारी इसको हो गई है तो शादी की आवश्यकता है, समझ में आ रहा है? तो उस समय हाँ ये भी हो सकता है, तो शादी कर दिया जाए। तो बच्चे इस समय जो है सोलह साल का इसका उम्र हो चुका था, उस वो समय होता भी है ये बीमारी का। कितना वर्ष हो गया था? सोलह वर्ष। और ये जो समय है ये इस बीमारी का लक्षण होता है यहाँ पर, ठीक है। तो समझिए ये उम्र का। अब देखिए तो लोगों ने सोचा आसपास के कि कहीं ऐसा बीमारी तो नहीं हुआ है, तो इसके लिए इस समय जो देख रहे हो ना, इसका उम्र कितना हुआ है अभी? सोलह वर्ष। और सोलह वर्ष का उम्र में उस समय, उस समय की सबसे सुंदर कन्या, और इस कन्या का नाम था यशोधरा। क्या नाम बता रहे हैं? हाँ, उस समय की सबसे सुंदर कन्या थी। ऐसे इसी का खानदान कहीं पड़ोसियन में थी, ठीक है, गुतिया में ही लगता है, थोड़ा सा दूर के गुतिया में, लेकिन उस समय की सबसे सुंदर कन्या थी। इसकी भी उम्र उस समय सोलह ही वर्ष था, दोनों का सोलह वर्ष। तो बहुत अच्छा मैचिंग किया है। तो इसके साथ शादी यानी वैवाहिक संबंध इसका हो गया। किसका? सिद्धार्थ और यशोधरा के बीच शादी का संबंध बन गया, ठीक है। यानी सिद्धार्थ की अगर हम पत्नी की बात करेंगे तो यहाँ कौन हुई? यशोधरा।
अब भी जब शादी हो गया, जब भी ये दुख में बैठल रहता था, इसकी वाइफ तब दुख में रहना नहीं देगी, आके पिन, ठीक है, कभी भी दुख में ये अपना जो अपने सोच में जो पढ़ रहता था, फिर वो आती थी कभी भी चल इधर उधर खींचा टानी करना शुरू, परेशान हो जाता था बेचारा, क्योंकि इसको चाहिए कुछ और चीज और ये कुछ और यहाँ पर हो रहा है इस दुनिया में, जिस जिस जगह ये है। कुछ दिन के बाद इसका एक पुत्र का भी जन्म हो गया, ठीक है, और इसका पुत्र का जो जन्म हुआ ये दोनों का, इसका नाम रखा गया राहुल। क्या नाम रखा गया? इन दोनों का एक पुत्र का भी जन्म हो गया। तो सिद्धार्थ का जो पुत्र हुआ उसका नाम क्या हुआ? राहुल। अब कभी भी सिद्धार्थ जो देख रहे हो, ये आपका दुखों से भरा हुआ, आपका बैठल रहता था कभी भी अपने मन में, नहीं समझा, बच्चे को इसका गोद में, बच्चा रोना धोना शुरू तो माइंड डिस्टर्ब करेगा ही। तो इस तरह का ये बार बार इसको डिस्टर्ब करते रहता था। सिद्धार्थ भी सोचा यदि इस तरह का यदि चलता रहा तो हम तो कुछ नहीं कर पाएँगे भाई, ठीक है। तो ये सब जो देख रहे हो ये मोह माया से हमको थोड़ा सा मुक्ति चाहिए, तभी हम इस दुनिया के लिए कुछ कर पाएँगे, नहीं तो ये परिवार में यदि हम फंसे रहेंगे तो हम कुछ नहीं कर पाएँगे। तो इस तरह से इसने डिसाइड किया। थोड़ा समय भी गुजर गया, बहुत लंबे समय, ठीक है। और इस तरह से ये सोच में पड़ा हुआ था कि हम दुनिया को कैसे उद्धार करेंगे, और यहाँ पर तो हमको परिवार का माहौल में हमको कुछ फंसाते चला जा रहा है पारिवारिक लोग, ठीक है, तो इसीलिए हमको यहाँ से निकलना है। अब निकले तो कैसे, यदि हम मान लेते हैं इन लोग से बोल के निकलते हैं तो मेरे पीछे आ जाएगा, बच्चा भी आ जाएगा, फिर मेरी वाइफ भी है, ठीक है, इन लोग भी आ जाएगा, इसको छोड़ के कहाँ निकल सकते हैं बता के। तो इसने डिसाइड किया कि रात में भाग जाएँगे। समझ में आ रहा है? उनतीस वर्ष के उम्र में ये सिद्धार्थ जो देख रहे हो ना, ये अपना घोड़ा एक इसका था जिसका नाम था आपका कंठक। घोड़ा का क्या नाम बता रहे हैं? अपना घोड़ा को निकाला और पूर्णिमा का रात था, पूर्णिमा का रात समझते हो ना, बुद्ध का जितना भी घटना जो हुआ है ना, ये पूर्णिमा का रात में ही हुआ, याद रखना, ठीक है, इसलिए बुद्ध पूर्णिमा मनाया जाता है। अपना घोड़ा को निकाला, क्या निकाला? घोड़ा। और इसका घोड़ा का क्या नाम था? कंठक। घोड़ा को निकाला और निकालने के बाद ये अपना घोड़ा से रात में ये घर से निकल गया, यानी चल दिया, ठीक है। और जैसे ये निकला, <clears throat> यहाँ से देखिए, ये तो आपका पड़ता है कपिल वस्तु, यहाँ से सबसे पहले जो इधर वाला जो क्षेत्र पड़ता है ना, इस क्षेत्र का नाम है आपका, अभी इसको बिहार के नाम से जाना जाता है, कौन सा नाम? बिहार। तो यहाँ जो आप देख रहे हो ये बिहार बिहार पड़ता है, और बिहार में वो जो पहला जो क्षेत्र है वो है वैशाली। कौन सा जगह बता रहे हैं? वैशाली।
ये जगह का नाम है वैशाली। सबसे पहली बार कहाँ आया था पूछेगा तो वैशाली। कहाँ आया था? घर से अपना घोड़ा निकाल के निकल दिया। कहाँ? वैशाली। तो सबसे पहला जो क्षेत्र पड़ता है नीचे की ओर भागा, और ये क्षेत्र पड़ता है आपका बिहार, बिहार में ही पड़ता है क्या? वैशाली। वैशाली ये पहुँच गया। देखिए अब राजा का घर का जो है आपका राजकुमार है, तो ये इसका पहनावा तो बहुत अच्छा होगा, तो कहीं भी जाएगा तो राजा का बेटा को कोई नहीं पहचानेगा, पहचान लेगा। तो ये सोच के इसने क्या किया, देखिए इसने जैसे ही आपका इधर वैशाली तरफ आया ना, एक भिखारी को देखा, और जानते हो भिखारी को देखा कि उसका बदन में कपड़ा नहीं है, तो ये अपना जो कपड़ा था ना वो उसको दे दिया, और अपना कान उन में जो भी पहना हुआ था उसका जो भी आपका गहना ये सब सब उसको भिखारी को दे दिया। बोला था ना कि किसी का दुख अगर देखेगा तो उसको अपना दुख समझ के उसको ले लेगा, ठीक। तो ये अपना सारा चीज उसको दे दिया। दूसरा क्या कर लिया, अपना जो बाल, इस बाल जो था ना ये मुड़वा लिया पूरा टकला, अब तो हमको कोई नहीं पहचानेगा, समझ आ रहा था। इस तरह से वो काम कर दिया। अब उसको पहचानेगा नहीं, तो अब वहाँ से वो भिखारी को दे दिया। तो अब देखिए उसके पास क्या कपड़ा नसीब है, अभी कपड़ा भी उसके शरीर में नहीं है। तो इस तरह का कंडीशन आ गया। अब देखिए ये पहली बार कहाँ पहुँचा, तो वैशाली पहुँचा। कहाँ? वैशाली पहुँचा। अब वैशाली में ये आया, यहाँ पर एक गुरुजी थे और वो शिक्षा देता था जिसका नाम था अलार कलाम। क्या नाम बता रहे हैं? वैशाली में एक इसको गुरु मिला और इस गुरु का नाम था अलार कलाम। क्या नाम बता रहे हैं? अलार कलाम। और ये अलार कलाम जो देख रहे हो, ये उस समय यहाँ पर ये सांख्य दर्शन की शिक्षा दिया करता था। सांख्य दर्शन आप लोग समझते हैं? नहीं? देखिए उस समय ये जो गुरु था अलार कलाम, ये वैशाली में इसका अपना इंस्टीट्यूट जो भी उस समय था, इसका आश्रम था, और वहाँ पर इसने कौन सा शिक्षा दिया करता था? तो सांख्य दर्शन। हम्म, सांख्य दर्शन, ठीक है। कौन सा शिक्षा? सांख्य दर्शन की इसने शिक्षा दिया करता था। सांख्य दर्शन आप लोग समझते हैं क्या? नहीं समझते हैं।
भगवान की प्राप्ति करना। यदि आप राम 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 जपोगे तो भगवान की प्राप्ति होगी, ठीक है। तो ये जो गुरुजी जो थे ये सांख्य दर्शन की शिक्षा दिया करते थे। जैसे आप लोग यहाँ पर आए हो कंपटीशन की तैयारी करने, कोई यहाँ पर मान लेते हैं झारखंड आरक्षी की तैयारी, तो कोई एसएससी जीडी, यहाँ डिफरेंट टाइप का कंपटीशन की यहाँ पर तैयारी करने आए हो, और आप लोग को हम यहाँ पर भगवान की प्राप्ति कैसे किया जाता है इसको अगर हम पढ़ाना शुरू करेंगे तो दूसरा दिन आप लोग भाग जाओगे। नहीं करना है सर, हम लोग को पैसा कमाना है, समझ में आ रहा है। तो इस तरह की समझिए यहाँ पर ये जो दर्शन, ये जो पढ़ाई करवाता था क्या चीज की, सांख्य दर्शन, समझिए, ठीक है। तो देखिए ये पहुंचा गुरुजी के पास, तो यहाँ पर देख रहा है कि ये सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन होता है कि भगवान की प्राप्ति कैसे किया जाए, इस तरह का ये पढ़ाई होता था। यहाँ पर ये एंट्री तो किया इसके आश्रम में, लेकिन यहाँ देखा कि भगवान राम राम जपना ये सब जो काम है बहुत सारे इस तरह की, ठीक है। तो भगवान की प्राप्ति किस तरह से किया जाए इसकी ये दर, या उसकी दर्शन किस तरह से होगी, इसकी पढ़ाई यहाँ हो रही है, जबकि ये चीज उसको चाहिए नहीं था। ये दुखों, संसार जो दुखों से भरा हुआ है, इसके, इससे उद्धार हमको करना है, ये चीज तो उसको नहीं ना चाहिए। लोग जो भटके हुए इंसान है उन लोगों को मार्गदर्शन कराना है, ठीक है, भगवान की प्राप्ति यहाँ पर नहीं करना है, समझ में आ रहा है। तो इस चीज के लिए यहाँ पर कुछ दिन के लिए यहाँ पर रहा और उसके बाद यहाँ से ये निकल गया, ठीक है, क्योंकि ये चीज इसको नहीं चाहिए कुछ दिन के लिए। और सांख्य दर्शन का शिक्षा कौन दे रहा था, तो अलार कलाम। नेक्स्ट है ये, इसके बाद यहाँ से ये निकल गया, ये निकला कहाँ, इससे आगे बढ़ेगा तो इससे आगे एक जगह पड़ता है जिसका नाम है राजगीर। राजगीर अभी भी आप लोग नाम सुने होंगे। क्या नाम बता रहे हैं, राजगीर। उससे आगे बढ़ा तो कहाँ मिला, राज, राजगिरी, ठीक है। अब देखिए ये राजगीर जो क्षेत्र देख रहे हो, यहाँ पर और एक गुरु था, ठीक है। जब इस गुरु से वो चीज आप शिक्षा नहीं ग्रहण कर सकते तो गुरु बदलना पड़ेगा ना, जो चीज आपको आवश्यकता है। तो यहाँ पर जो इसका गुरु बना, यहाँ पर एक गुरु था जिसका नाम था रुद्रक रामपुत। क्या नाम बता रहे हैं, रुद्रक रामपुत।
चलिए, ये गुरु का नाम क्या है? रुद्रक रामपुत। अब देखिए, पहला जो गुरु इसको मिला था उसका नाम क्या था? अलार कलाम। और ये सांख्य दर्शन की शिक्षा दिया करता था। और इसके बाद ये चला गया कहाँ? राजगिरी, ठीक है। और यहाँ पर जो इसका गुरु जो बना, ये आपका कौन? रुद्रक रामपुत, रुद्रक रामपुत, ठीक है। अब देखिए, ये गुरु का कुछ रूल नियम था। और ये ये देखिए, ये गुरु क्या चीज का शिक्षा दिया जाता, ये देता था। ये जो है ना योग दर्शन, कैसा शिक्षा देता था? योग दर्शन। ये जो गुरु देख रहे हो रुद्रक रामपुत, इस ये जो शिक्षा देता था वो योग दर्शन। योग दर्शन समझते हो? नहीं, जोगा, योगा वाला। योगा यदि करोगे तो क्या होगा? आपका दिमाग को शांति मिलेगी, ठीक है। दूसरी, आप आपका शरीर जो है ये स्वस्थ रहेगा। योगा करने से क्या होता है? शरीर स्वस्थ रहता है। तो ये जो शिक्षा देता था, ये कौन सा शिक्षा देता था? योग दर्शन की शिक्षा दिया करता था। अब योग दर्शन अगर मान लेते हैं करते हो तो क्या होगा, यहाँ पर आपकी शरीर जो है ये आपका स्वस्थ रहेगी। तो इसने सोचा कि हम जो चीज का तैयारी करना चाह रहे हैं वो तो हमको यहाँ मिल नहीं रहा है, लेकिन हाँ जरूर है एक चीज यहाँ पर हमको प्राप्त हो जाएगा कि योग दर्शन, जिससे मेरा शरीर थोड़ा सा स्वस्थ रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसने आ गया इस गुरु के पास, ये कौन था? रुद्रक रामपुत। और यहाँ पर ये शिक्षा ग्रहण करने का के लिए ये आपका एडमिशन ले लिया, समझिए। लेकिन इस गुरुजी के पास कुछ रूल नियम था। ये शिक्षा वही लोगों को देता था, ठीक है, जो लोग इसके रूल नियम जो इसका बनाया था उसके मार्ग पे आपको चलना पड़ेगा। इसका कुछ रूल नियम था। जैसे देखिए, आप मेरे पास शिक्षा ग्रहण तभी कर सकते हो जब मेरा रूल नियम से चलोगे। तो इसका हॉस्टल था उस समय, हॉस्टल मतलब छात्रावास था आश्रम में, ठीक है। आश्रम उस समय तो अभी जैसे छात्रावास नहीं ना होगा, उस समय आश्रम में ही आपका छात्रावास उस तरह का था। तो देखिए, इसका कुछ कुछ रूल नियम था। इसके यहाँ जो भी शिक्षा ग्रहण करेंगे तो सबसे पहले क्या करोगे, देखिए, सुबह सुबह सो के जब उठोगे तब आपको सबसे पहले भिक्षा मांगने जाना है गांव में। और भिक्षा मांगना ऐसा घर आपको नहीं जाना है जहां मात्र एक लड़की हो यानी महिलाएं हो, वहां पुरुष ना हो। समझ में आ रहा है? मान लेते हैं कोई घर में, मान लेते हैं अकेले महिला है और उस घर में पुरुष नहीं है, तो ऐसे घर आपको भिक्षा मांगने नहीं जाना है। इसका मतलब यह है कि लड़की जाति से दूर रहना है, ठीक है, ऐसे घर ही आपको जाना है।
आपको डेली आप भिक्षा मांगने जा रहे हैं तो पता चलेगा ना। मान लेते हैं अकेले लड़की देख लिया तो उसका घर मांगने नहीं जाओगे, लड़का भी रहना चाहिए ना, ठीक है। तो चल गया, अरे अकेले लड़कियाँ वही घर जाते हैं पहले, तो वैसा नहीं करना है। हाँ? तो देखिए, जिस घर में सिर्फ अकेले लड़की रहता हो या महिलाएँ रहती हो तो ऐसे घर आपको नहीं जाना है भिक्षा मांगने। दूसरा चीज, जो भी आपको भिक्षा में फल फ्रूट्स, ब्राह्मण हो गए तो क्या मिलेगा आपको, फल फ्रूट्स ही मिलेगा उस समय में। तो जो भी फल फ्रूट्स मिलेगा उसको लेके घर में आना है और अपने हॉस्टल में रखना है। और उसके बाद आपको नहाने के लिए जाना है, और नहाने जाओगे उसके बाद नहा के जब आओगे उसके बाद फिर योगा में बैठना है, और जब योगा आपका कंप्लीट हो जाएगा तब जाके आपको भोजन करना है। समझ में आ रहा है? तो इस तरह की इसके पास व्यवस्था थी। तो इसी तरह से उसका जो भी जितने भी शिष्य थे इसी तरह से काम किया करते थे। पहले भिक्षा मांगने जाना है, भिक्षा लेके आना है, और उसी भिक्षा को फिर आपका नहा धो के फिर रेडी होके गुरु जी के सामने आपको योग दर्शन करना है। तो योग दर्शन करने के फलस्वरूप आपको क्या करना है, उसके बाद आपका जो भी आपका भोजन करना है। आगे क्लास लगता है आज ज्यादा समय ले लेगा क्योंकि टाइम हो गया है, तो कल आप लोग देखोगे, ठीक है। चलिए शांत रहिए थोड़ा देर। देखिए आपको याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, जो पढ़ाया पढ़ाया जा रहा है ना, ठीक है। आप लोग कल इतिहास, ज्योग्राफी जो भी सब्जेक्ट पढ़ाते हैं एक बार बढ़िया तरीके से शुरुआत से आप लोग पढ़िए, आपको ना याद करने में दिक्कत होगा ना किसी चीजों में नहीं, ठीक है। ये सब आप जीवन में जीवन भर नहीं भूलोगे, जो चीज अभी बता रहे हैं ना तो इस तरह का होती है। पहला, बच्चे का बचपन में क्या नाम था?
नहीं मतलब कौन बच्चा का बहुत।
सिद्धार्थ। उस बच्चे की बात नहीं कर रहे हैं, उस बच्चे की ज्यादा चर्चा नहीं है। सिद्धार्थ जो लुम्बिनी वन में जिसका जन्म हुआ था, ठीक है।